प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे आदर्शवादी विचारक अरविंद घोष के राजनीतिक विचार, लेक्चर नंबर 35। जैसा कि मैंने यहाँ नोट भी किया है, आदर्शवादी विचारक अरविंद घोष के राजनीतिक विचार, लेक्चर नंबर 35। ये स्टूडेंट्स, जैसा कि अभी जो हम चर्चा कर रहे हैं आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की चर्चा कर रहे हैं, और आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में भी हम आदर्शवादी विचारकों को समझा रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि आदर्शवादी विचारधारा से संबंधित जो महत्वपूर्ण विचारक हैं, आदर्शवादी विचारधारा के जो महत्वपूर्ण सदस्य हैं वो पांच हैं। कौन कौन? अरविंद घोष, लाल बाल पाल, दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती मैंने आपको समझा दिया है। अब आज हम अरविंद घोष की चर्चा कर रहे हैं। इसके बाद में मैं आपको लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक एक एक करके सबके बारे में समझा जाएगा। तो स्टूडेंट्स, आज आपको हम बताएंगे अरविंद घोष के राजनीतिक विचार। मैंने देखा है विशेषकर विद्यार्थी लाल बाल पाल को तो पढ़ लेते हैं, और लाल बाल पाल में भी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को ही ज़्यादातर विद्यार्थी पढ़ पाते हैं। बाकी मैं अक्सर सुनता रहता हूँ कि सर ये सिलेबस के अंतर्गत तो है, लेकिन किताबों में इसका उल्लेख किया ही नहीं गया है। किसका? विपिन चंद्र पाल का, अरविंद घोष का, लाला लाजपत राय का। तो इसलिए मेरा मकसद ये है कि राजनीति विज्ञान से संबंधित कोई भी विचारक हो, कोई भी सिद्धांत हो, कोई भी अवधारणा हो, मैं एक एक करके मेरे विद्यार्थियों को समझाऊंगा। मेरा ये लक्ष्य है और मैं निःशुल्क रूप में आपको अपनी सेवा देता रहूँगा। बस आपसे एक ही निवेदन है कि मैं जिस रूप में समझाता हूँ उस रूप में आप समझते जाइएगा। आपका समझना, आपके जीवन की सफलता, यही मेरे लिए तुम्हारी फीस है। बस आप अगर सफल हो रहे हैं, मुझे सब कुछ प्राप्त हो रहा है। तो ध्यान दें बेटा, अरविंद घोष की चर्चा करेंगे। अब यहाँ हमने आपके लिए कुछ डायग्राम बनाए हैं। Diagram number 1, diagram number 2, diagram number 3, formula मतलब सूत्र, डायग्राम नंबर 4। बेटा सबसे पहले आप ये चार डायग्राम समझेंगे, उसके बाद में अरविंद घोष को समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। यह बात तो स्पष्ट है कि अरविंद घोष एक आदर्शवादी विचारक हैं। अरविंद घोष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जब दो टुकड़े हो जाते हैं, एक नरम दल दूसरा गरम दल, तो अरविंद घोष गरम दल के थे, मतलब उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा के समर्थक थे ये अरविंद घोष, लाल बाल पाल, समझ रहे हैं नहीं। और दयानंद सरस्वती भी जो है गरम दल के या उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा के समर्थक थे। इन्हीं को आदर्शवादी विचारक या आदर्शवादी विचारधारा के सदस्य भी कहा जाता है। चलिए, सबसे पहले मैंने नोट किया है मूल लक्ष्य। बेटा एक एक बात को आपको अच्छे से समझना है। मैं तो ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन समझ रहे हैं और आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में मेरा कोई भी एक लेक्चर भी आप देख लेते हैं बेटा, तय मानेगा आप पूरा का पूरा आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन समझ सकते हैं एक लेक्चर से भी। मैं प्रत्येक लेक्चर में रहस्य की बात बताता हूँ, प्रत्येक लेक्चर में सूत्र देता हूँ, प्रत्येक लेक्चर में डायग्राम देता हूँ, जिससे कि मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों को समझने में कहीं दिक्कत ना आए। मुझे वाहवाही नहीं लूटनी है, मुझे तो मेरे विद्यार्थियों को राजनीति विज्ञान में निष्णात करना है, राजनीति विज्ञान समझाना है। मूल लक्ष्य क्या मतलब है बेटा इसका? यस, इसका मतलब ये है कि भाई जब हम आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करते हैं तो आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की जो शुरुआत होती है, आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन का जो पिता माना जाता है, जनक माना जाता है, संस्थापक माना जाता है, वो राजा राम मोहन राय को माना जाता है। तो राजा राम मोहन राय से लेकर मोहनदास करमचंद गांधी जी तक जितने भी आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतक हैं, उन सबका मूल लक्ष्य एक जैसा ही है। क्या है, नोट करेंगे। उनका मूल लक्ष्य है स्वराज्य की प्राप्ति, आत्मचेतना की भावना जागृत करना, राष्ट्रवाद की भावना जागृत करना, आधुनिकता की भावना जागृत करना। ये राजा राम मोहन राय से लेकर के और गांधी जी तक जितने भी आधुनिक भारतीय राजनीतिक विचारक उन सबका लक्ष्य है। ठीक है बेटा, तो स्वराज्य की प्राप्ति तो ये सब करना चाहते हैं, वो एक अलग बात है। कोई जो है उदार विचारों के हैं, कोई उग्र विचारों के, कोई प्रार्थना याचिका कर रहा है किससे, ब्रिटिश सरकार से, और कोई जो है स्पष्ट रूप में कह रहा है कि हमें तो पूर्ण रूप में स्वराज्य चाहिए, जैसे कि लाल बाल पाल ने, अरविंद घोष ने कहा है, पूर्ण स्वराज्य की मांग की इन्होंने, तो समझ रहे हैं या नहीं। इसके बारे में दूसरी बात है, विचार सृष्टि का सार तत्व है। क्या मतलब है बेटा? जो भारत के आदर्शवादी विचारक हैं, जिसमें अरविंद घोष, लाल बाल पाल और दयानंद सरस्वती आते हैं, ये भारत के आदर्शवादी विचारक यूरोप के आदर्शवादी विचारकों से प्रभावित हैं। यूरोप के जो आदर्शवादी विचारक है, जिसमें जैसे हम कहेंगे हीगल है, इमैनुअल कांट है, और राजनीतिक दर्शन के जो जनक हैं प्लेटो है, वो भी यूरोप के आदर्शवादी विचारधारा में आ जाते हैं। तो वास्तविक रूप में जो यूरोप की आदर्शवादी विचारधारा है वो ये कहती है, क्या कहती है कि विचार या चेतना ही सृष्टि का मूल तत्व है। अब इसी ही बात को भारत के आदर्शवादी विचारकों ने भी स्वीकार किया है, इसलिए अरविंद घोष भी ये कहते हैं कि विचार या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है और प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था, ध्यान देंगे, प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार या चेतना की अभिव्यक्ति है। पूरा लिखेंगे आप, प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार या चेतना की अभिव्यक्ति है। ये बात यूरोप के आदर्शवादी विचारक कह रहे हैं, लेकिन भारतीय आदर्शवादी विचारक भी इस बात को स्वीकार करते हैं क्या कि प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार या चेतना की अभिव्यक्ति है। यस, सत्य है ये बात बेटा। पूरा जो खेल है वो विचारों का ही है। परिवार कैसा होगा? जैसे परिवार के मुखिया के विचार होंगे। संस्था कैसी होगी? जैसी संस्था का जो मुखिया होता है उसके विचार होते। देश कैसा होगा? जैसा देश के मुखिया का विचार होता है। यथा राजा तथा प्रजा। यस, तो यथा राजा तथा प्रजा, जैसा राजा वैसी प्रजा, मीन्स भाई परिवार के, संस्था के, समुदाय के, समूह के, देश के मुखिया के जैसे विचार होंगे वैसा ही परिवार, समुदाय, समूह, संस्था, देश होगा। तो ये बात जो है यूरोप के आदर्शवादी विचारक कहते हैं और भारत के आदर्शवादी विचारक भी इस बात को स्वीकार करते हैं। अगली बात, आदर्शवादी विचारकों के अंतर्गत मुख्यतः हम पांच को ले रहे हैं: लाल, बाल, पाल, दयानंद सरस्वती, अरविंद घोष। आज हम अरविंद घोष की चर्चा कर रहे हैं। नेक्स्ट, स्वतंत्रता आंदोलन को मुख्यतः तीन कालों में विभाजित किया जाता है। उदार राष्ट्रीयता का काल, पहला उदार राष्ट्रीयता का काल जो कि 1885 से 1905 तक। 1885 क्यों लिया हमने? क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में होती है और 1905 तक का काल है। इसका मुख्य नेता गोपाल कृष्ण गोखले। दूसरा काल है उग्र राष्ट्रीयता का काल। उग्र राष्ट्रीयता का काल 1906 से 1919 तक है। इसका जो मुख्य नेता है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। वैसे इसके जो नेता हैं लाल, बाल, पाल, अरविंद घोष और दयानंद सरस्वती हैं। ये जो उग्र राष्ट्रवादी या उग्र राष्ट्रवादी विचारक हैं या उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा है, इसी को आदर्शवादी विचारधारा भी कहा जाता है। ठीक है, जो आदर्शवादी विचारक का हम अध्ययन कर रहे हैं, इसका मतलब हम उग्र राष्ट्रवादी विचारकों का अध्ययन कर रहे हैं, समझ रहे हैं ना। और तीसरा जो काल है वो गांधी युग है, मतलब राष्ट्रीयता का गांधी युग, जो कि 1920 से 1947 तक है। 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी मिल जाती है। बस इतना ध्यान रखना है। तीसरा डायग्राम, दो डायग्राम यहाँ तक हो गए। तीसरा डायग्राम मैंने यहाँ लिखा है सूत्र, फॉर्मूला। अरविंद घोष को समझना है तो ये सूत्र आपको नोट करना है। क्या कि अरविंद घोष से पहले दयानंद सरस्वती ने स्वदेशी, स्वराज और बहिष्कार की बात कर दी थी। मतलब सबसे पहले स्वराज्य की बात करने वाले कौन थे बेटा? दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती को ही स्वराज्य का संदेशवाहक या प्रथम अग्रदूत कहा जाता है और इसका प्रभाव अरविंद घोष पर भी पड़ा है। अब ये बात निश्चित है कि स्वदेशी की बात भी खुल कर के जो है अरविंद घोष से पहले दयानंद सरस्वती ने की है। तो अरविंद घोष ने भी वास्तविक रूप में स्वदेशी की बात की है, स्वराज्य की बात की और स्वराज्य में पूर्ण स्वराज्य की बात की है। क्योंकि जो अरविंद घोष हैं वो गरम दल के सदस्य हैं या उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा के सदस्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब ये जो तीन बातें, स्वदेशी, स्वराज्य और बहिष्कार, तो अरविंद घोष ने स्पष्ट रूप में कह दिया, क्या कह दिया कि अगर देखा जाए तो जो स्वदेशी की बात करते हैं तो स्वदेशी के अंतर्गत ही बहिष्कार छिपा हुआ है, क्योंकि आप अपने देश में बनी वस्तुओं का इस्तेमाल करेंगे तो इसका मतलब विदेशी की वस्तुओं का बहिष्कार करेंगे आप, निश्चित है। तो स्वदेशी में बहिष्कार नहीं थे। और इसके साथ में ये भी सत्य है कि जब तक आप स्वदेशी और बहिष्कार का प्रयोग नहीं करेंगे तब तक ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर नहीं करेंगे, और जब तक ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर नहीं होगी तब तक आपको पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी। तो ये तीनों की तीनों जो बातें हैं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। तो ये एक सूत्र है अरविंद घोष को समझने का। मतलब अरविंद घोष ने स्वदेशी की बात की, स्वराज्य की बात की, बहिष्कार की बात की और स्वराज्य में पूर्ण स्वराज्य की बात की है। जैसे कि जो ये गरम दल के सदस्य हैं जिसका नेता, सॉरी नरम दल, ये गरम दल आ गया, नरम दल के जो सदस्य हैं जिसका नेता गोपाल कृष्ण गोखले, तो नरम दल के जो सदस्य हैं बेटा ये ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए स्वशासन की प्राप्ति करते हैं, जबकि गरम दल के जो सदस्य लाल बाल पाल अरविंद घोष हैं और दयानंद सरस्वती स्पष्ट रूप में कह देते हैं कि हमें तो पूर्ण स्वराज्य चाहिए। जैसे कि दयानंद सरस्वती ने साफ कह दिया था कि स्वराज्य भारत की प्रथम आवश्यकता है, भारत क्या, भारत केवल भारतीयों के लिए है, स्वराज्य भारतीयों की प्रथम आवश्यकता है। दयानंद सरस्वती ने सबसे पहली बात कही थी। उसके बाद में उसी बात को स्वीकार करते हुए तिलक ने कह दिया था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर के रहूँगा। चूँकि ये जो लाल बाल पाल अरविंद घोष हैं ये गरम दल के सदस्य हैं, और इधर जो ये गोपाल कृष्ण गोखले हैं जो कि उदार राष्ट्रवादी विचारधारा के नेता हैं, ये नरम दल के अंतर्गत आते हैं। ठीक है बेटा, अब हम मुख्य बात पर आते हैं। जो अरविंद घोष हैं इनका 1872 में जन्म होता है, 1950 में मृत्यु होती है। ठीक है, मैं संक्षिप्त में बता रहा हूँ, मतलब 1872 से 1950 तक का इनका काल है। जो अरविंद घोष हैं ये भारतीय राष्ट्रवाद का महान उन्नायक माना जाता है। जरा नोट करना इसको, भारतीय राष्ट्रवाद का महान उन्नायक माना जाता है। हालांकि राष्ट्रवाद की चर्चा इनसे पहले दयानंद सरस्वती ने भी की थी। दयानंद सरस्वती ने भी राष्ट्रवाद के अपने विचार दिए हैं, जिसके ऊपर मैंने अलग से लेक्चर भी अपलोड कर दिया है। जो अरविंद घोष हैं वो भारत की पूर्ण स्वाधीनता की मांग करते हैं। क्या? भारत की पूर्ण स्वाधीनता की मांग करते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ नोट भी कर दिया है कि अरविंद घोष हैं वो स्वराज्य की बात करते हैं, लेकिन पूर्ण स्वराज्य की बात करते हैं। ये ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए स्वशासन नहीं चाहते हैं, बल्कि तो पूर्ण स्वराज्य की बात करते हैं। ठीक है, इसके बाद में अरविंद घोष के राजनीतिक विचारों को हम दो बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे। दो पार्ट कर दिए। पहला पार्ट है राष्ट्रवाद की संकल्पना, दूसरा है राजनीतिक संघर्ष का तरीका। अब ये बात तो स्पष्ट है बेटा, अरविंद घोष का लक्ष्य क्या है? यस, स्वराज्य की प्राप्ति। मूल लक्ष्य मैंने पहले बता दिया था, मूल लक्ष्य क्या है? स्वराज्य की प्राप्ति।
स्वराज्य की प्राप्ति। लाल बाल पाल मूल लक्ष्य क्या है? स्वराज्य की प्राप्ति। गोपाल कृष्ण गोखले का मूल लक्ष्य क्या है? स्वराज्य की प्राप्ति। वो एक अलग बात है, ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए चाहते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, लेकिन लाल बाल पाल, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती स्पष्ट रूप में कह रहे हैं हमें तो पूर्ण स्वराज्य चाहिए। लेकिन स्वराज्य की बात तो कर रहे हैं ना, तो मूल लक्ष्य स्वराज्य ही है, मूल लक्ष्य स्वराज्य ही है। किसका? अरविंद घोष का। राष्ट्रवाद की संकल्पना समझें। अरविंद घोष ने वास्तविक रूप में देखा जाए तो राष्ट्रवाद की चर्चा की है, और राष्ट्रवाद के अंतर्गत कहा है इन्होंने कि जो स्वराज्य की मांग की जा रही है वो वास्तव में राष्ट्रवाद का स्वाभाविक अंग है। जो स्वराज्य की मांग की जा रही है वो राष्ट्रवाद का स्वाभाविक अंग है। क्यों? क्योंकि वास्तविक रूप में राष्ट्रवाद की विचारधारा पूर्ण रूप में विकसित तभी हो सकती है जबकि हमें स्वराज्य की प्राप्ति हो। क्योंकि जो ब्रिटिश संस्कृति है भौतिकवाद पर आधारित है, जबकि भारत की संस्कृति आध्यात्मिकता पर आधारित है। इसलिए इन्होंने कहा कि हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो राष्ट्रवाद हमारे लिए आस्था है, राष्ट्रवाद हमारे लिए धर्म है, राष्ट्रवाद हमारे लिए पूर्ण संस्कृति है, राष्ट्रवाद हमारे लिए मानवता है, राष्ट्रवाद हमारे लिए देवी के तुल्य है, माता के तुल्य है, भगवती के तुल्य है। यस, जैसा कि अरविंद घोष कह रहे हैं, राष्ट्रवाद कोरा राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है। जरा समझना है, कार्यक्रम नहीं है। राष्ट्रवाद ऐसा धर्म है जो ईश्वर की देन है। राष्ट्रवाद तुम्हारी आत्मा का संबल है। अब जरा समझना, राष्ट्रवाद को ये एक धर्म मान रहे हैं कि राष्ट्रवाद एक धर्म है, और भारत का राष्ट्रवाद तो आध्यात्मिक राष्ट्रवाद है। और चूंकि जब ब्रिटिश शासन के अधीन है हम, तो राष्ट्रवाद का विकास कैसे हो सकता है? क्योंकि हमारे ऊपर तो भौतिकवाद की संस्कृति लाद दी गई है और हमारी संस्कृति तो आध्यात्मिक है। कौन कह रहे हैं? अरविंद घोष। नेक्स्ट, एक विद्वान है करण सिंह। करण सिंह कह रहे हैं अरविंद घोष के बारे में, राष्ट्रवाद के बारे में, अरविंद घोष ने यह निर्दिष्ट किया कि भारत केवल भौतिक सत्ता नहीं है, भारत केवल भौतिक सत्ता नहीं है, केवल बौद्धिक संकल्पना भी नहीं है, भारत माता साक्षात भगवती है। मतलब भारत माता साक्षात भगवती है और साक्षात भगवती है तो इस भगवती ने भारत माता के पुत्रों की, भारत माता के संतान की परवरिश की है। और आज ये भारत माता ब्रिटिश शासन के अधीन है, आज ये भारत माता ब्रिटिश शासन की अधीन हो गई है, आज ये भारत माता परतंत्र है। तो ऐसी स्थिति में इस भारत माता के पुत्रों का ये कर्तव्य है कि इस भारत माता को परतंत्रता से स्वतंत्रता दिलाएं, तभी राष्ट्रवाद का पूर्ण विकास होगा। ये कहना है अरविंद घोष का। ठीक है बेटा। नेक्स्ट, भारत माता के पांवों में पड़ी बेड़ियों को काटना संतान का परम कर्तव्य था। अरविंद घोष ने कहा है कि वास्तव में देखा जाए तो जो भारत है वो भारत माता साक्षात भगवती है, केवल भौतिक सत्ता नहीं है, केवल भौतिक संकल्पना में नहीं है, बल्कि ये क्या है, साक्षात भगवती। अब साक्षात भगवती है, माँ है। और वैसे ही बेटा मैं आपको कहूँगा, पूरी दुनिया में आप किसी भी देश के बारे में चर्चा कीजिएगा, केवल भारत को ही भारत माँ कहा जाता है। कभी आपने ये नहीं सुना होगा अमेरिका माँ, चीन माँ, जापान माँ, ब्रिटिश माँ, कभी सुना है? नहीं। लेकिन भारत के बारे में हमेशा आपने क्या सुना? भारत माँ, भारत माँ की जय, भारत माता की जय, सुना है ना? तो निश्चितता है, प्राचीन समय से ही भारत को माँ के तुल्य, देवी के तुल्य है, भगवती के तुल्य, दुर्गा, उमा, पार्वती है, जगदम्बा, सब कुछ, सती, साध्वी, भवप्रियता, भवानी, भवमोचनी, आर्या, दुर्गा, क्षमा, शिवा है, ये सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ माँ के अनगिनत नाम है, भारत माँ के अनगिनत नाम है। तो ये भारत को माँ मान रहे हैं, माँ मान रहे हैं, तो माँ जब किसी के अधीन हो जाए, माँ जब परतंत्र हो जाए, क्या पुत्र अपनी आंखों से अपनी माँ की पराधीनता को बर्दाश्त कर सकते हैं? हरगिज नहीं कर सकते हैं। ध्यान दें, भारत माता के पाँव में पड़ी बेड़ियों को काटना संतान का परम कर्तव्य था। अरविंद घोष ने कहा है कि भारत माँ है, भारत माँ है, भारत भगवती है, भारत दुर्गा है, भारत देवी है, भारत साक्षात देवी है। तो ये संतान का कर्तव्य है, परम कर्तव्य है। क्या कर्तव्य है कि भारत माँ के पैरों में, भारत माँ के पैरों में पड़ी हुई बेड़ियों को काटना, ये संतान का परम कर्तव्य है। और अरविंद के राष्ट्रवाद का यही मूल मंत्र था। अरविंद ने जो अपने राष्ट्रवाद की संकल्पना दी है, इस राष्ट्रवाद की संकल्पना का यही मूल मंत्र था। क्या मूल मंत्र था? कि भारत माँ के पैरों में, भारत माँ के पाँव में पड़ी हुई बेड़ियों को काटना, क्योंकि माँ है हमारी, साक्षात देवी है, भगवती है, जगदम्बा है। तो ये माँ अगर परतंत्र है तो क्या संतान अपनी आंखों से अपनी माँ की परतंत्रता को बर्दाश्त करे? अरविंद घोष ने कहा कि हरगिज नहीं, ये संतान का परम कर्तव्य है कि माँ भगवती जगदम्बा दुर्गा उमा पार्वती को परतंत्रता से मुक्ति दिलाए, और यही इनके राष्ट्रवाद का मूल मंत्र है। यस, आ गए यहाँ तक। आगे, स्वराज्य की मांग राष्ट्रवाद का स्वाभाविक अंग है। वास्तविक रूप में देखा जाए तो अरविंद घोष ने स्वराज्य की बात की, स्वराज्य पूर्ण स्वराज्य की बात की इन्होंने, और पूर्ण स्वराज्य की बात की है तो कहा है स्वराज्य की मांग राष्ट्रवाद का स्वाभाविक अंग है। मतलब वास्तव में जब तक देश को स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी जब तक ये भारत माता जो कि साक्षात भगवती है इसको पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी, जब तक ये स्वतंत्र नहीं होगी, आज़ाद नहीं होगी, तब तक वास्तविक रूप में देखा जाए तो राष्ट्रवाद का विकास भी नहीं हो सकता। इसलिए अरविंद घोष ने कहा है कि स्वराज्य की मांग राष्ट्रवाद का स्वाभाविक अंग है और वास्तविक रूप में देखा जाए तो भारत के अंतर्गत आध्यात्मिक चेतना के बल पर, क्या भारत के अंतर्गत आध्यात्मिक चेतना के बल पर साक्षात भगवती माँ को ब्रिटिश परतंत्रता से मुक्ति दिलाई जा सकती है। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश शासन की जो संस्कृति भौतिकवाद पर आधारित है, लेकिन भारत की संस्कृति आध्यात्मिकता पर आधारित है। इसलिए आध्यात्मिकता के बल पर, क्या कह रहा हूँ मैं, आध्यात्मिकता के बल पर भारत को स्वतंत्रता दिलाई जा सकती है और दिलाई जानी चाहिए। और आध्यात्मिकता के बल पर संपूर्ण मानवता को मुक्ति दिलाई जा सकती है। कौन कह रहे हैं ये बात? अरविंद घोष। आज मैं फिर दोहरा रहा हूँ इस बात को, क्या अरविंद घोष ये कह रहे हैं कि आध्यात्मिकता के बल पर संपूर्ण मानवता को मुक्ति दिलाई जा सकती है। आज वही शंखनाद हमें सुनाई दे रहा है कि वो दिन दूर नहीं जब भारत विश्व गुरु बनेगा। वो दिन दूर नहीं जब भारत विश्व गुरु बनने वाला है और बनकर रहेगा। आज के समय, आज की डेट नोट कीजिएगा आप, सत्यता है ये। आज पूरी दुनिया भारत की तरफ निगाहें उठा करके देख रही है कि आखिर यहाँ क्या है, कौन सी शक्ति है। हमारे यहाँ आध्यात्मिक शक्ति है, हमारे यहाँ आध्यात्मिक चेतना है, हमारे यहाँ आध्यात्मिक जागृति है। और आध्यात्मिक शक्ति के बल पर भौतिक शक्ति को आसानी से जीता जा सकता है। आध्यात्मिक शक्ति के सामने कोई शक्ति बराबरी नहीं कर सकती है। यस, ये दो बातें होगी, मतलब राष्ट्रवाद की संकल्पना। दूसरा लेंगे अब राजनीतिक संघर्ष का तरीका। ठीक है, ये क्लियर होगा, राष्ट्रवाद की संकल्पना और दूसरा है राजनीतिक संघर्ष का तरीका। बेटा अरविंद घोष, ये तो स्पष्ट है कि भाई स्वराज्य की बात कर रहे हैं कि भाई जो भारत माता है वो साक्षात भगवती है और साक्षात भगवती है, दुर्गा है, उमा है, पार्वती है, तो क्या संतान अपनी माँ को परतंत्र देख सकता है? क्या संतान अपनी माँ को किसी दूसरे के अधीन देखे? नहीं। क्या हम हमारी माँ को किसी अन्य के अधीन रहते हुए देख सकते हैं? नहीं देख सकते। संतान का परम कर्तव्य है कि अपनी माता को स्वतंत्रता दिलाए, इसके लिए भले ही अपने प्राणों को क्यों ना न्यौछावर करना पड़े। ऐसा हुआ है 1947 में आज़ादी हमें ऐसे थोड़ी मिल गई है कि बातों बातों में आज़ादी मिल गई है। हमने लंबा संघर्ष किया है और लंबा संघर्ष किया, इसी के परिणामस्वरूप आज मैं आपके सामने स्वतंत्र रूप में बोल रहा हूँ।
यस, अब ये बातें बहुत लंबी हैं लेकिन इसको यहीं विराम देते हैं। राजनीतिक संघर्ष का तरीका। अरविंद घोष ने स्वराज्य की प्राप्ति के लिए राजनीतिक संघर्ष के तरीके की बात की है। अब राजनीतिक संघर्ष का तरीका बताएं उससे पहले आपको नोट करना है 1885 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, ए हुम के द्वारा की गई थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्वराज्य प्राप्ति के साधनों के आधार पर दो भागों में बट जाती है, नरम दल, गरम दल। नरम दल का जो नेता है गोपाल कृष्ण गोखले है, गरम दल का जो नेता है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। नरम दल के सदस्य प्रार्थना, याचिका, प्रतिनिधिमंडल, स्मृति पत्रों के माध्यम से जो है अपनी मांगों की पूर्ति कराते हैं। लेकिन गरम दल के जो सदस्य हैं इनका कहना है कि ये तो एक भीख मांगना है, जैसा कि गरम दल के सदस्यों ने नरम दल के सदस्यों के द्वारा जो याचना प्रार्थना की जा रही थी ब्रिटिश सरकार से, उसको राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी थी कि जो नरम दल के सदस्य हैं, मतलब उदार राष्ट्रवादी विचारधारा के जो सदस्य हैं वो ब्रिटिश सरकार से भीख मांग रहे हैं, हमें आज़ादी दे दो, हमें आज़ादी दे दो। तो इसी ही बात को जो है उग्र राष्ट्रवादियों ने, लाल बाल पाल ने ये कहा है कि ये राजनीतिक भिक्षावृत्ति है। और मैं तो ये कहूँगा लाला लाजपत राय ने स्पष्ट कह दिया था नरम दल के सदस्यों से, मतलब गोपाल कृष्ण गोखले से, कि आप लोग भीख मांग रहे हैं और भीख मांगने वालों को कभी भीख नहीं मिलती और मिलनी भी नहीं चाहिए। गरम दल के सदस्य कह रहे लाला लाजपत राय हैं, लाल बाल पाल। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि जो नरम दल के और गरम दल के सदस्य हैं, इनके संघर्ष का तरीका अलग अलग है। इनका तरीका तो ये है कि शांतिपूर्वक तरीके से, संवैधानिक तरीके से आज़ादी मिल जाए ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए। लेकिन गरम दल के जो सदस्य लाल बाल पाल, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती, ये तो साफ कह रहे हैं कि हमें तो पूर्ण स्वराज्य चाहिए और पूर्ण स्वराज्य अगर शांतिपूर्वक तरीके से नहीं मिलता है तो हिंसा के माध्यम से हम लेंगे। समझ रहे हैं ना। चलिए राजनीतिक संघर्ष के तरीके की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में दो दल हो जाते हैं, नरम दल, गरम दल। ठीक है बेटा, नरम दल का नेता गोपाल कृष्ण गोखले है, गरम दल का नेता लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। ठीक है, तो जो नरम दल है, ये नरम दल जो है ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर स्वशासन की प्राप्ति चाहता है। नरम दल का नेता कौन है बेटा? गोपाल कृष्ण गोखले। मैंने नरम दल मतलब उदार राष्ट्रवादी विचारधारा के सभी सदस्यों पर लेक्चर अपलोड कर दिया है। अभी उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा चल रही है, जिसको कि आदर्शवादी विचार के आदर्शवादी विचारधारा भी कहा जाता है ना, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हम गरम दल है, तो गरम दल का जो नेता है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। वैसे लाल बाल पाल, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती इसी में आते हैं। तो जो गरम दल है वो गरम दल पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति चाहता है। मैंने आपको पहले बता दिया था इधर पूर्ण स्वराज्य, ये पूर्ण स्वराज्य की चाहता है, मतलब ये ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर स्वशासन की बात नहीं करता है, ये तो कहता है हमें पूर्ण स्वराज्य चाहिए बस। जैसा कि दयानंद सरस्वती ने कहा है कि स्वराज्य भारत की प्रथम आवश्यकता भारत भारतीयों के लिए, तिलक ने भी कह दिया स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा।
निष्क्रिय या शांतिपूर्ण प्रतिरोध के रूप में राजनीतिक कार्यवाही की योजना। मतलब अरविंद घोष ने जो राजनीतिक संघर्ष की बात की, इसमें कहा है कि निष्क्रिय या शांतिपूर्ण प्रतिरोध के रूप में राजनीतिक कार्यवाही की योजना तैयार की इन्होंने। इन्होंने कहा है कि भाई जो है आज़ादी ली जाए, लेकिन वो निष्क्रिय या शांतिपूर्ण प्रतिरोध के रूप में राजनीतिक कार्यवाही की योजना के माध्यम से ली जाए। अब आगे जाकर के मोहनदास करमचंद गांधी जी ने इस नीति को सत्याग्रह के सिद्धांत के रूप में विकसित किया। ये आपको नोट करना है, गांधी ने इस नीति को सत्याग्रह के सिद्धांत के रूप में विकसित किया। आगे जाकर के हम सत्य अहिंसा सत्याग्रह जब पढ़ाएंगे गांधी जी का, तो उस समय आपको ध्यान रखना है कि जो सत्याग्रह के सिद्धांत के रूप में विकसित किया है, ये जो अरविंद घोष है, इन्होंने जो निष्क्रिय शांतिपूर्ण प्रतिरोध के रूप में राजनीतिक कार्यवाही की योजना बताई है ना, इसी को सत्याग्रह के रूप में विकसित किया आगे जा करके। ठीक है, अब ये शांतिपूर्ण प्रतिरोध क्या है इसको समझें बेटा। शांतिपूर्ण प्रतिरोध क्या है? जो कार्य भारत में ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार या ब्रिटिश प्रशासन में सहायक हो, उन्हें करने से इनकार करना, मना करना। समझ रहे हैं? फिर से बोल रहा हूँ, जो कार्य भारत में ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार मतलब ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था, ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार या ब्रिटिश प्रशासन में सहायक हो, मतलब जो कार्य, कोई कार्य ऐसा हो जो कि ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार में या ब्रिटिश प्रशासन में सहायक हो, मतलब ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था को मजबूत कर रहा हो, है ना, ब्रिटिश प्रशासन में सहायक हो, तो उस काम को नहीं करना है। मतलब ब्रिटिश अर्थव्यवस्था को कमज़ोर करना है, ब्रिटिश प्रशासन का साथ नहीं देना है। यही क्या है बेटा? शांतिपूर्ण प्रतिरोध। तो नोट करेंगे, जो कार्य भारत में ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार या ब्रिटिश प्रशासन में सहायक हो, उन्हें करने से इनकार, उन्हें करने से इनकार मतलब उनको नहीं करना है। भाई जिस काम से ब्रिटिश वाणिज्य व्यापार को सहायता मिल रही हो, ब्रिटिश प्रशासन को सहायता मिल रही हो, उस काम को नहीं करना है, मना कर देना है। समझ रहे हैं ना? इसी को कहते हैं शांतिपूर्ण प्रतिरोध। इसमें किसी प्रकार कोई हिंसा नहीं हो रही है, बस उनका साथ नहीं दे रहे हैं। समझ रहे हैं ना? अब यह कार्यवाही स्वदेशी आंदोलन से निकट से जुड़ी थी। कौन सी कार्यवाही? ये शांतिपूर्ण प्रतिरोध। यह कार्यवाही स्वदेशी आंदोलन से निकट से जुड़ी थी और स्वदेशी का मूल उद्देश्य विदेशी माल का बहिष्कार। अब जरा नोट करना, स्वदेशी का मूल उद्देश्य विदेशी माल का बहिष्कार। मैंने आपको पहले बताया था बेटा, जो स्वदेशी है स्वदेशी है, जब स्वदेशी को आप अपना रहे हैं तो निश्चित रूप में इसमें बहिष्कार तो आएगा, इसीलिए हमने यहाँ लिख दिया है स्वदेशी का मूल उद्देश्य विदेशी माल का बहिष्कार। मतलब यहाँ अरविंद घोष स्वदेशी की बात कर रहे हैं तो यहाँ स्वदेशी का जो मूल उद्देश्य है वो क्या है? विदेशी माल का बहिष्कार। मतलब अरविंद घोष जो स्वदेशी की बात कर रहे हैं तो स्वदेशी का मूल उद्देश्य है विदेशी माल का बहिष्कार, और विदेशी माल का बहिष्कार में शैक्षणिक क्षेत्र में बहिष्कार, न्यायिक क्षेत्र का बहिष्कार, प्रशासनिक क्षेत्र में बहिष्कार और सामाजिक बहिष्कार, ये सब आ जाता है। मूल बात यह है कि जो अरविंद घोष हैं, अरविंद घोष जो स्वदेशी की बात करें तो स्वदेशी का मूल उद्देश्य विदेशी माल का बहिष्कार है। तो मतलब ये है कि अरविंद घोष जो स्वदेशी की बात कर रहे हैं तो इसका मूल उद्देश्य क्या है? यस, विदेशी माल का बहिष्कार। और स्वराज्य, पूर्ण स्वराज्य की बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने ये जो सूत्र है पहले आपको समझाया है। ठीक है बेटा। इसके बाद में अरविंद घोष ने स्वराज्य की प्राप्ति के लिए हिंसा और अहिंसा, क्रांतिकारी और संवैधानिक दोनों तरह के तरीके का समर्थन किया। समझना जरा, अरविंद घोष जो राजनीतिक संघर्ष के तरीके की बात कर रहे हैं तो तरीका समझें। अरविंद घोष ने स्वराज्य की प्राप्ति के लिए, स्वराज्य की प्राप्ति चाह रहे हैं, कौन सा? पूर्ण स्वराज्य। क्योंकि ये गरम दल के सदस्य हैं तो पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति चाह रहे हैं। अब पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति कैसे हो बेटा? नरम दल के सदस्य तो साफ कह रहे हैं कि भाई संवैधानिक तरीके से हम जो है ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर ही स्वशासन प्राप्त करना चाहते हैं, बस शांतिपूर्वक तरीके से, संवैधानिक तरीके से, हमें कोई हिंसा स्वीकार्य नहीं है। समझ रहे हैं या नहीं? लेकिन जो अरविंद घोष हैं, अरविंद घोष ने स्वराज्य की प्राप्ति के लिए हिंसा और अहिंसा, क्रांतिकारी और संवैधानिक दोनों तरह के तरीकों का समर्थन किया है। मतलब अरविंद घोष ने कहा है कि यदि शांतिपूर्वक तरीके से स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होती है तो फिर हमें जो है क्रांतिकारी साधनों का भी प्रयोग करने से कोई रोक नहीं सकता है। समझ गए? इसका मतलब इन्होंने जो राजनीतिक संघर्ष का तरीका बताया इसमें दोनों विकल्प हैं भाई। अगर अहिंसा से काम नहीं चल रहा तो हिंसा भी हो सकती है, संवैधानिक साधनों से काम नहीं चल रहा है तो क्रांतिकारी साधनों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। विकल्प दोनों है, समझ गए ना। अब तिलक भी आगे जाकर के यही कहेंगे कि हमने कोई प्रतिज्ञा नहीं कर रखी है कि हम हमेशा ही अहिंसक बने रहेंगे, हम हमेशा ही संवैधानिक साधनों का प्रयोग करेंगे। नहीं, देश हित के लिए आवश्यक हुआ तो हम किसी भी साधन का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी साधन का इस्तेमाल करने में हम स्वतंत्र हैं। किसी भी साधन का इस्तेमाल करने के लिए जितने भी विकल्प हैं उन सब विकल्पों में से किसी का भी चयन करने में हम स्वतंत्र हैं। कौन कह रहे हैं? तिलक। तो ये बात आप देखेंगे तो दयानंद सरस्वती से शुरू हो जाती है। अरविंद घोष इसी बात को स्वीकार कर रहे हैं, आगे जाकर के लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक इसी बात को स्वीकार करेंगे। ठीक है बेटा।
आप निष्कर्ष निकाल लें अरविंद घोष का। मैंने अरविंद घोष के बारे में जो बातें आपके सामने नोट की हैं वो मुख्य मुख्य बातें नोट कर दी हैं, जिनको समझने के बाद में आपको अरविंद घोष को समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अगर आपने यहाँ तक की बातें भी अच्छी समझ ली हैं, यहाँ तक नरम दल गरम दल, तो भी फिर ये सारी बातें स्पष्ट हैं। निष्कर्ष निकालो। सबसे पहली बात तो ये है कि अरविंद घोष ने, जबकि अरविंद घोष के समय में भारत ब्रिटिश शासन के अधीन था, परतंत्र थे हम, तो ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए अरविंद घोष ने सबसे पहले तो पश्चिमी मूल्यों का खंडन किया, पश्चिम के मूल्यों का विरोध कर दिया इन्होंने। पश्चिम की संस्कृति भौतिकवाद पर आधारित थी, इसलिए इन्होंने उसका विरोध किया और कहा कि भारत की संस्कृति आध्यात्मिकता पर आधारित है, तो भारत की संस्कृति श्रेष्ठ है। अगला, भारत के गौरव का गुणगान। वास्तविक रूप में देखा जाए तो अरविंद घोष ने प्राचीन भारत के गौरव का गुणगान किया और ये कहा कि अगर भारत की बात की जाए तो भारत की संस्कृति पूरी दुनिया में सबसे श्रेष्ठ है। क्यों? क्योंकि भारत की संस्कृति का आधार आध्यात्मिकता है, आस्था है, धर्म है, जबकि पश्चिम की संस्कृति का आधार भौतिकता है। यस, नेक्स्ट, अरविंद घोष ने भौतिकता की जगह आध्यात्मिकता को और तर्क बुद्धिवाद की जगह धार्मिकता को महत्व दिया। अब देखो बेटा, वही बात आ गई ना, अरविंद घोष को अच्छे से समझना है तो आपको नोट करना है, अरविंद घोष ने भौतिकता की जगह आध्यात्मिकता को, भौतिकता की बात कौन करता है? पश्चिम करता है, तो अरविंद घोष ने इसका विरोध किया है। मैंने आपको पहले बता दिया है कि पश्चिम मूल्यों का इन्होंने खंडन किया है। <laughs> तो पश्चिम की संस्कृति भौतिक संस्कृति है, भौतिकता पर आधारित है। भारत की संस्कृति तो आस्था, धर्म, आध्यात्मिकता पर आधारित है। और आध्यात्मिक शक्ति की भाई कोई शक्ति बराबरी कर ही नहीं सकता है। अरविंद घोष ने भौतिकता की जगह आध्यात्मिकता को और तर्क बुद्धिवाद की जगह धार्मिकता को महत्व दिया। यस, अगली बात, धर्म को अन्याय के विरुद्ध संघर्ष का प्रेरणा स्रोत बनकर नई भूमिका सौंपी। मतलब अरविंद घोष ने धर्म को अन्याय के विरुद्ध, अब जरा समझना, धर्म को अन्याय के विरुद्ध, यहाँ पर ये आपने देखा राष्ट्रवाद ऐसा धर्म है, तो राष्ट्रवाद को उन्होंने धर्म कहा है, इसलिए जरा नोट करना है, धर्म को, राष्ट्रवाद को धर्म कह रहे हैं, धर्म को अन्याय के विरुद्ध संघर्ष का प्रेरणा स्रोत बनकर नई भूमिका सौंपी है। मतलब धर्म को इन्होंने नई भूमिका सौंप दी है। और व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रवाद की स्वतंत्रता का आह्वान किया। जरा नोट करना, व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रवाद की स्वतंत्रता का आह्वान किया। मतलब यहाँ ये बात आती है, अरविंद घोष ने कहा कि व्यक्ति पूर्ण रूप में स्वतंत्रता का उपयोग तभी कर सकता है जबकि राष्ट्र स्वतंत्र हो, इसलिए इन्होंने व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रवाद की स्वतंत्रता का आह्वान किया। इन्होंने कहा कि भारत माता साक्षात भगवती देवी है और ये परतंत्र है, तो संतान का, औलाद का, बच्चों का ये कर्तव्य है, परम कर्तव्य है कि सबसे पहले अपनी माँ को स्वतंत्रता दिलाएं, क्योंकि माँ है, भारत माँ है। पूरी दुनिया में केवल भारत को ही माँ कहा जाता है। अगला है संपूर्ण राष्ट्रों की स्वतंत्रता का समर्थन किया। अब जरा समझना है, अरविंद घोष एक ऐसे आधुनिक भारतीय राजनीतिक विचारक हैं जिन्होंने संपूर्ण राष्ट्रों की स्वतंत्रता का समर्थन किया। जरा नोट करना इसको, संपूर्ण राष्ट्रों की स्वतंत्रता का समर्थन किया, संपूर्ण। अब जरा देखिएगा, प्राचीन भारत में अगर हम देखें तो भारत विश्वगुरु रहा हुआ है, और विश्वगुरु रहते हुए भारत ने कभी ये नहीं कहा कि जो अन्य राष्ट्र राज्य हैं वो हमारे अधीन रहे, परतंत्र रहे। नहीं नहीं नहीं, सब राष्ट्रों की स्वतंत्रता का समर्थन किया है। तो अरविंद घोष भी इसी ही प्राचीन मूल्य को स्वीकार करते हुए कह रहे हैं कि संपूर्ण राष्ट्र की स्वतंत्रता की बात करते हैं कि सब राष्ट्र स्वतंत्र हों। नेक्स्ट, संपूर्ण मानवता के उद्धार का पथ प्रशस्त किया। अरविंद घोष ने जब ये बात कही कि संपूर्ण राष्ट्र स्वतंत्र हों, तो संपूर्ण राष्ट्र स्वतंत्र हों, तो इसके लिए इन्होंने संपूर्ण मानवता के उद्धार का पथ प्रशस्त किया। मतलब इन्होंने संपूर्ण मानवता के उद्धार की बात की है, संपूर्ण मानवता के उद्धार की बात की है। यही अरविंद घोष के मूल विचार हैं। तो अरविंद घोष के राजनीतिक विचारों को समझना हो अच्छे से, संक्षेप में, गागर में सागर भरने वाले रूप में, तो आप इन दो बिंदुओं के माध्यम से समझ सकते हैं, राष्ट्रवाद की संकल्पना और राजनीतिक संघर्ष का तरीका। मूल बात तो यही है कि अरविंद घोष स्वराज्य की बात करते हैं। भाई स्वराज्य की बात कौन नहीं करता है, राजा राम मोहन राय से लेकर के और आधुनिक भारतीय राजनीतिक विचारक जब तक है, मतलब 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ तब तक के जितने भी विचारक थे सब इन्होंने इसकी बात की है। अब सबने इसकी बात की है तो मूल बात एक ही आ रही है कि भाई <clears throat> अरविंद घोष स्वराज्य की बात करते हैं। इसके बाद में इनका कहना है कि भारतीय अर्थव्यवस्था कमज़ोर है, ब्रिटिश अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है, इसका मूल कारण ये है कि भारतीय उनका साथ दे रहे हैं, भारतीय साथ दे रहे हैं तो ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर करो। ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर कैसे करेंगे? आप स्वदेशी का इस्तेमाल करें, और स्वदेशी का इस्तेमाल करेंगे तो स्वदेशी का जो मूल उद्देश्य है वो क्या है? विदेशी माल का बहिष्कार। <laughs> विदेशी माल का बहिष्कार होगा तो इसके अंतर्गत आप न्यायिक क्षेत्र का बहिष्कार करेंगे, शैक्षणिक क्षेत्र का बहिष्कार करेंगे, प्रत्येक क्षेत्र का बहिष्कार करेंगे। बहिष्कार करेंगे तो ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर होगी। ब्रिटिश अर्थव्यवस्था कमज़ोर होगी तो निश्चित रूप में धीरे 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 वो अर्थव्यवस्था कमज़ोर हो जाएगी, टूट जाएगी। तो ऐसी स्थिति में उनको बाहर छोड़ करके जाना पड़ेगा। इनका ये था मूल कहने का मकसद। तो कुल मिलाकर के इन सारी बातों का निचोड़ एक ही है कि अरविंद घोष भी जो है स्वराज्य की बात कर रहे हैं कि पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति हो, हमें आज़ादी की तो बात कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने कहा कि भाई भारत माता भगवती है, साक्षात देवी है, जगदम्बा है। अब ये परतंत्र है, परतंत्र है तो इसको मुक्ति दिलाई जाए। मुक्ति कौन दिलाएगा? भारत की संतान दिलाएगी। अब भारत की संतान इसको मुक्ति दिलाएगी तो इसके लिए क्या करना होगा? जैसा कि इन्होंने कहा है यहाँ कि राष्ट्रवाद एक धर्म है जो ईश्वर की देन है और राष्ट्र तुम्हारी आत्मा का संबल है।
तो इसमें कोई जाति है, कोई धर्म, कोई भाषा, इनमें कोई विभिन्नता नहीं है, सब एकजुट हैं। क्योंकि राष्ट्रवाद तो एक विचारधारा है। राष्ट्रवाद तो विभिन्न जाति, भाषा और धर्म में एकता का प्रतीक है। ठीक है, ये हो गया अरविंद घोष के राजनीतिक विचार। मुझे पूरा विश्वास है आप अरविंद घोष के राजनीतिक विचारों को बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। अब मैंने आदर्शवादी विचारकों के अंतर्गत अरविंद घोष समझा दिया है और दयानंद सरस्वती समझा दिया है। दो हो गए, बच गए लाल बाल पाल, मतलब लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक। अब इन तीनों को भी मैं एक एक करके आपको समझा दूंगा। इतना होने के बाद में आप नरम दल के जो सदस्य हैं ये मैंने सारे समझा दिए, और गर्म दल के जो सदस्य हैं इसमें दो तो हो ही गए, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती, लाल बाल पाल बचे हैं, ये मैं समझा दूंगा। मेरा मकसद है राजनीति विज्ञान को संपूर्ण रूप में आपको समझाना। फिर भले ही वो प्राचीन भारतीय राजनीतिक विचारक हो, आधुनिक भारतीय राजनीतिक विचारक हो, हैं, पश्चिमी राजनीतिक विचारक हो, तुलनात्मक राजनीति हो, लोक प्रशासन, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति हो, अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो, या अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का सैद्धांतिक पक्ष हो, व्यवहारिक पक्ष हो, अनुसंधान प्रविधि हो, मतलब डिप्लोमेसी हो, राजनय, अंतर्राष्ट्रीय कानून, जितने भी पेपर्स हैं राजनीति विज्ञान में बेटा मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक आपके सामने रख दूंगा। और ये भी मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं कभी भी आपसे किसी भी रूप में कोई फीस नहीं लूँगा। मैं बिल्कुल निःशुल्क रूप में मेरे विद्यार्थियों को समझाने का प्रयास करूँगा। और पैसे की बात आती है तो किसी भी रूप में नहीं। हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा कि अगर कोई विद्यार्थी ये चाहता है कि चलो सर को थोड़ा एनर्जी दे दें, तो बेटा thanks के माध्यम से आप जितनी भी जो सहायता देना चाहें वो दे सकते हैं। ओके बेटा, thank you very much, thank you very much.